नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका WiFi Knowledge World में। दोस्तों बिल्कुल थंबनेल पे आपने ठीक पढ़ा, आज इस वीडियो में हम बताने वाले 5 ऐसे कोर्स को जिनको करने के बाद आपको प्राइवेट जॉब 100% मिल जाएगी। और दोस्तों ये ऐसे कोर्स हैं जिनको करने के बाद आपको बहुत ही अच्छी खासी सैलरी मिलेगी, आपको कभी ऐसा फील नहीं होगा कि हमने गवर्नमेंट जॉब नहीं किया। और दोस्तों ये ऐसे कोर्स हैं कि अगर आप जॉब नहीं भी करना चाहते हैं तो अपना खुद का प्राइवेट फर्म ओपन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, समय ना वेस्ट करते हैं और ये पहला कोर्स है डिप्लोमा इन कंप्यूटर साइंस या फिर डिप्लोमा इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। जी हाँ दोस्तों, ये पॉलिटेक्निक के बेसिस पे ये ऐसी ब्रांच है जिनको करने के बाद आप लाखों में पैसे कमा सकते हैं, वो भी पर मंथ। दोस्तों आप लोग को आश्चर्य होगा कि ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए होता है दोस्तों कि आप जैसे 3 साल का पॉलिटेक्निक कर लेते हैं, 3 साल की पॉलिटेक्निक करने के बाद आप बढ़िया से 1 साल 2 साल लगन से कोडिंग सीख लीजिए, जिसमें आपको बहुत सी अच्छी अच्छी लैंग्वेज सीखनी होगी, जैसे कि जावा हुआ, PHP हुआ, ऐसे ही ग्राफिक्स डिजाइन हुआ। इसमें तरह तरह की बहुत नई नई लैंग्वेज भी होती हैं। इनको अगर अच्छे से आप कमांड बना लेते हैं तो आराम से आप 3-4 साल जॉब करने के बाद आप 60,000 से लेकर 80,000 रुपये के स्तर पे पहुंच जाएंगे और इतना आपको सैलरी मिलने शुरू हो जाएंगी। और इसमें ऐसे ही कोर्स हैं कि आप अगर इनमें 5-6 साल आप जॉब करते हैं तो आपका फील्ड इतना बढ़ जाता है और इतना एक्सपीरियंस आ जाता है कि आप चाहें तो खुद की अपनी एक छोटी सी कंपनी सेटअप कर सकते हैं, जिसमें आप बहुत से वेबसाइट को या ऐप्स को बनाने के लिए ऑर्डर ले सकते हैं। और जो दूसरा कोर्स है वो है DMLT या फिर BMLT। DMLT diploma course है और BMLT graduation course है। दोस्तों DMLT का फुल फॉर्म होता है diploma in medical laboratory technology. इसमें आपको जो खून पेशाब जो चेक होता है, यूरिन चेक होता है, हार्मोन्स चेक होते हैं, जो ये टेस्टिंग होता है, लैब होती हैं, उसमें आपको जॉब मिल सकती है। या फिर इन कोर्स को करने के बाद आप खुद अपनी लैब सेटअप कर सकते हैं। और लैब को आपने अगर अच्छे से ग्लोरीफाई किया, अच्छे से उसमें पकड़ बनाया और मन लगाकर काम किया तो कोई बड़ी बात नहीं, आप एक महीने में 1 लाख रुपए भी कमा सकते हैं। जो तीसरा कोर्स है वो है दोस्तों बी फार्मा या डी फार्मा। दोस्तों बी फार्मा और डी फार्मा बहुत शानदार कोर्स हैं। बी फार्मा का फुल फॉर्म होता है बैचलर इन फार्मेसी और डी फार्मा का फुल फॉर्म होता है डिप्लोमा इन फार्मेसी। दोस्तों एक ग्रेजुएशन और डिप्लोमा कोर्स है, इनमें से कोई भी कोर्स आप कर सकते हैं। इन कोर्स को करने के बाद गवर्नमेंट जॉब में तो आपके चांसेज होंगे ही होंगे, आप प्राइवेट अपने खूब बड़ी सी मेडिकल एजेंसी ओपन कर सकते हैं। और दवाइयों पे आप तो दोस्तों जानते हैं कि मार्जिन बहुत ही ज़्यादा होती है, यहाँ तक कि 30-30% तक की मार्जिन होती है। और अगर मेडिकल एजेंसी आप बड़े स्तर पे खोलते हैं, उसको बड़े से क्वालिफाई करते हैं, उस पर मेहनत से काम करते हैं, तो इसमें भी निसंदेह आप आराम से, अगर आपकी बड़ी एजेंसी है तो आप 2 से 3 लाख रुपए भी महीने के कमा सकते हैं। और कम से कम अगर बहुत ही लो स्केल पे अगर इसको ओपन करते हैं तो फिर भी आप 50 से 60 हज़ार रुपये अपना खुद के कमा सकते हैं। या फिर आप private job ही करना चाहते हैं तो ऐसे ऐसे जो हाईटेक हॉस्पिटल हैं, अगर उसमें आपको डी फार्मा या बी फार्मा के लेवल पे रखा जाता है तो वहाँ भी आपको आराम से 30 से 40 हज़ार रुपये या 40 से 50 हज़ार रुपये भी बी फार्मा वालों को ऑफर किया जाता है। दोस्तों जो चौथे कोर्स की बात करने में जा रहा हूँ वो है रेडियोलॉजी। रेडियोलॉजी में बहुत सारे कोर्स हैं।
1 ईयर के भी कोर्स हैं, कुछ डिप्लोमा कोर्स हैं जो 2 इयर्स के होते हैं और ग्रेजुएशन कोर्स भी इसमें से हैं। आप चाहें तो अपने कैपेसिटी के अकॉर्डिंग 1 ईयर का कोर्स कर सकते हैं या डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं या फिर ग्रेजुएशन कोर्स कर सकते हैं। इन कोर्स को करने के बाद अपना रेडियोलॉजी सेंटर आप सेटअप कर सकते हैं। पहले ये समझ लीजिए कि रेडियोलॉजी में होता क्या है। तो जो भी आप MRI machine देखते हैं, CT scan देखते हैं, सोनोग्राफी देखते हैं, ECG देखते हैं, EEG देखते हैं, जो भी इनको पूरा हैंडल किया जाता है, ग्राफिक्स लोगों का लिया जाता है, उसका पैटर्न बनाकर दिया जाता है, एक्सरे मशीन हुई, ये सभी कुछ रेडियोलॉजी में ही आता है। अगर इसको आप कर लेते हैं, इस कोर्स को, अपना रेडियोलॉजी सेंटर ओपन करते हैं, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है कि इसमें आप 4 से 5 लाख रुपए भी महीने के कमा सकते हैं। लेकिन आप कहेंगे कि इतना कोई पैसा कैसे कमा सकता है? तो दोस्तों रेडियोलॉजी में पैसा ज़्यादा होता है, लेकिन इन्वेस्ट भी इनमें बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि समझ लीजिए कि इनमें जो मशीन्स होती हैं बहुत ही कॉस्टली मशीन होती हैं। कुछ मशीन ऐसी होती हैं जिनकी कॉस्ट आराम से 50 लाख रुपए से भी ज़्यादा होती है, और कुछ मशीन ऐसी भी होती है जो 5 लाख, 2 लाख, 3 लाख के रेंज में भी आती हैं। तो आप जितना बड़ा सेटअप करेंगे उस हिसाब से आपकी इनकम हो सकती है। आप हर तरीके की मशीन आप अवेलेबल करते हैं तो आराम से 5 से 6 लाख रुपए आप महीने कमा सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और अगर उतने आपके पास रिसोर्सेज नहीं हैं, फिर भी कुछ बेसिक मशीन्स को भी आप रखते हैं, जैसे एक्सरे हुआ, CT scan हुआ, कुछ बेसिक मशीन को भी रखते हैं, तो आराम से आप 60 से 70 हज़ार रुपये आप महीने के अपने बचा सकते हैं। दोस्तों जो पांचवा कोर्स है ये भी बहुत ही स्पेशली कोर्स है, बहुत अच्छा कोर्स है, ये है BSc nursing. जी हाँ दोस्तों, BSc nursing भी 4 ईयर का कोर्स होता है और इसकी बहुत ही हाई डिमांड चल रही है। गवर्नमेंट जॉब भी बहुत आती है, प्लस ये ग्रेजुएशन कोर्स है और ग्रेजुएशन पर जितने गवर्नमेंट फॉर्म आते हैं उसको भी फिलअप किया जा सकता है। और BSc के बेसिस पे बहुत सारी इसकी हायरिंग हो रही है। जो बढ़िया हॉस्पिटल हैं, हाईटेक हॉस्पिटल हैं, उनमें से आराम से जो भी लोग BSc nursing करके जा रहे हैं उनको शुरुआती 30,000 रुपये तक वेतन मिल रहे हैं। और इसमें एक्सपीरियंस अच्छा होने पे और बढ़िया जगह आपका प्लेसमेंट अगर हो जाता है तो कोई बड़ी बात नहीं है कि इसमें 50 से 60 हज़ार रुपये भी प्राइवेट में कमाया जा सकता है। तो दोस्तों ये 5 मैंने ऐसे कोर्स बताए हैं, एकदम 100% मैं सच्चाई बता रहा हूँ कि अगर इसमें कोई अपना थोड़ा सा दिमाग लगाया, थोड़ा सा अपने आप को एक्टिव रखा, बहुत अच्छे शानदार अपना कैरियर सेटअप कर सकता है। ये ऐसे कोर्स हैं कि इनकी डिमांड इन the future कभी कम हो ही नहीं सकती है। ना तो कंप्यूटर साइंस की डिमांड कम हो सकती है, आप समझ ही रहे हैं कि आने वाला समय IT का होगा। मेडिकल फील्ड आप जानते हैं कि इसको कभी कोई ऑफ कर ही नहीं सकता। जब तक ये कायनात दुनिया रहेगी तब तक मेडिकल की जो डिमांड रहेगी, मेडिकल स्कोप जो रहेगा ये बना रहेगा। तो दोस्तों ये वीडियो मैं समझता हूँ कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। अगर आप डिटेल में मुझसे कुछ बात करना चाहते हैं, मोबाइल फ़ोन पर सीधे बात करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे एक लिंक दिया होगा, लिंक को क्लिक करके एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म आएगा, उसको फिलअप कर लीजिए। रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करते ही आपकी सीधी बात हमसे मोबाइल फ़ोन पे हो सकेगी। 6 महीने तक आप जब भी चाहें हमसे सीधे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं एक ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।